स्कूल टीचर को लड़की के बैग में मिला कुछ ऐसा,जिसके बाद वो सहेली के साथ कूद गई नहर में। सेंटिनल कैम्ब्रिज इंटरनेशनल स्कूल की नौवीं की दो लड़कियों ने शुक्रवार देर शाम बीस दोआब नहर में छलांग लगा दी। एक लड़की की लाश देर शाम मेहंदीपुर पुल के पास मिली, जबकि दूसरी लड़की के बारे में देर रात तक कुछ पता नहीं चल पाया। पुलिस की अब तक की जांच में सामने आया है कि स्कूल में एक लड़की के पास से शुक्रवार को मोबाइल मिला था और टीचर ने उसे अपने पेरेंट्स को सुबह साथ लेके आने के लिए कहा था। इस हादसे में गांव सुधा माजरा की मनप्रीत कौर की मौत हो गई, जबकि गांव चाहला की रुपिंदरजीत का कुछ पता नहीं चल पाया। चौदह साल की इन दो सहेलियों के नहर में कूदने से इलाके में सनसनी फैल गई है। बताया जा रहा है कि रुपिंदर कौर के पास से टीचर को मोबाइल मिला था। मनप्रीत कौर और रुपिंदरजीत कौर दोनों ही एक ही स्कूल में सहेलियां थीं और वो सुबह एक ही बस से जाती थी। स्कूल में वे दोनों अक्सर अलग-अलग बसों में घर पे जाती थी, मगर शुक्रवार को वो एक ही बस से घर पर गई। दोनों सहेलियां जनता स्वीट चौक में बस से उतरी और फिर नहर की तरफ गई। मनप्रीत कौर का गांव रुपिंदर कौर के गांव के बाद आता है। पुलिस ये जांच कर रही है कि शुक्रवार सुबह भी दोनों घर से स्कूल के लिए आई और फिर ट्यूशन के बाद घर जाने के लिए एक ही बस में क्यों गई और मनप्रीत रास्ते में क्यों उतरी। परिवार वालों का कहना है कि जब बस में अन्य अध्यापक भी थे तो फिर उन्होंने लड़कियों को उतरने ही क्यों दिया। पुलिस ने पूछताछ के लिए स्कूल के अध्यापकों को भी थाने में बुला लिया। एएसआई राम प्रकाश ने बताया कि मामले की जांच जारी है और परिवार वालों के बयान के बाद कार्रवाई भी की जाएगी। पुलिस के लिए इस घटना में सबसे अहम ये है घटना की कड़ियों को जोड़ना। चौदह साल की छोटी उम्र में आत्महत्या करना बच्चियों के लिए आसान नहीं रहा होगा। ऐसी क्या वजह थी कि उन्होंने नहर में छलांग लगा दी या फिर उन्हें किसी ने फेंक दिया। नहर से बरामद छात्रा के जूते व जुराबे भी नहीं मिले हैं। इसके अलावा उसके नाक से झाग भी निकल रहा था। ऐसे में सवाल उठने तो लाजमी है। वैसे अगर वे स्कूल से घर जाने के लिए बस में सवार हुई थी तो रास्ते में ऐसे कैसे उतर गई? पुलिस को इस जांच में इन सवालों के जवाब ढूंढने होंगे, तभी मामले की कड़ियां जुड़ जाएंगी।